नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
शिक्षा मंत्री आवास का घेराव करने जा रहे टेट पास अभ्यर्थियों को पुलिस ने रोका। लंबे समय से वर्ष 2012 के टेट पास अभ्यर्थी बहाली की मांग सरकार से करते रहे हैं, लेकिन अब तक उनकी मांग पूरी नहीं हुई है। इसको लेकर मंगलवार को सैकड़ों अभ्यर्थी शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास का घेराव करने जा रहे थे, लेकिन रास्ते में पुलिस प्रशासन ने उन्हें रोक दिया। इस पर अभ्यर्थियों ने नाराजगी जताई है और कहा है कि यदि जल्द मांग पूरी नहीं हुई तो आमरण अनशन करने के लिए बाध्य हो जाएंगे। बता दें, Jharkhand टेट परीक्षा पास सैकड़ों अभ्यर्थी मंगलवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आवास का घेराव करने जा रहे थे, लेकिन रास्ते में ही प्रशासन ने उन्हें रोक दिया। इस पर अभ्यर्थियों ने नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने कहा है कि वो शिक्षा मंत्री के पास अपने नियुक्ति की मांग को लेकर जा रहे थे, न कि उन्हें किसी तरह की हानि पहुंचाने। लेकिन इसके बावजूद यदि मंत्री प्रशासन के माध्यम से हमें रोकना चाहते हैं, इससे यही प्रतीत होता है कि शिक्षा मंत्री टेट पास अभ्यर्थियों की बात को सुनना ही नहीं चाहते। बता दें, अभ्यर्थियों ने कहा है कि जितने भी लोग प्रदर्शन करने पहुंचे हैं वो 2012 में ही टेट पास हो चुके हैं। कई लोगों की उम्र अधिक हो गई है, इसके बावजूद भी सरकार हमारी बहाली पर रोक लगाई हुई है। Jharkhand में दिन के दौरान अब गर्मी लगने लगी है। राजधानी समेत राज्य के कई हिस्सों का तापमान मंगलवार को तीन से सात डिग्री तक ऊपर चढ़ आया है। अधिकतम तापमान चौंतीस के करीब भी आ चुका है। बता दें, Ranchi में अधिकतम तापमान उनतीस पॉइंट आठ और न्यूनतम तेरह डिग्री दर्ज किया गया, जबकि मेदिनीनगर में यह सामान्य से सात डिग्री अधिक तैंतीस पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं जमशेदपुर में यह बत्तीस पॉइंट छः डिग्री रहा, जबकि राज्य के अन्य हिस्सों में भी तापमान बढ़ने से लोग परेशान रहे। मौसम विभाग के अनुसार राज्य के ऊपर कोई सिस्टम नहीं है। धूप लगातार तीखी हो रही है। इससे सामान्य तापमान में तीन से सात डिग्री तक की वृद्धि हुई है। Jharkhand में भीख मांगने को मजबूर स्वास्थ्यकर्मी आमरण अनशन जारी। 24 जनवरी से आमरण अनशन पर बैठे राज्य में अनुबंध पर बहाल स्वास्थ्यकर्मी अपनी मांगों को लेकर भिक्षाटन कर रहे हैं। अनुबंध पर बहाल सुरक्षाकर्मियों ने कहा है कि सरकार ने उनकी मांगों को लेकर आंख बंद कर ली है। ऐसे में सरकार को जागने के लिए वह भिक्षाटन कर रहे हैं। मंगलवार को सभी स्वास्थ्यकर्मी एप्रन पहनकर धरना स्थल से कचहरी चौक तक भिक्षाटन के लिए निकले। भिक्षाटन कर रहे स्वास्थ्यकर्मियों ने कहा है कि स्वास्थ्य मंत्री ने उन्हें आश्वासन दिया था कि उनकी मांगों को लेकर वह स्वास्थ्य सचिव एवं अन्य अधिकारियों से सात फरवरी को मुलाकात करेंगे, लेकिन अभी तक स्वास्थ्य मंत्री की तरफ से कोई पहल नहीं की गई, जिससे नाराज सभी स्वास्थ्यकर्मी भिक्षाटन के लिए निकल पड़े। उन्होंने कहा है कि वे पिछले 25 दिनों से धरना पर बैठे हुए हैं, लेकिन सरकार और उनके अधिकारियों की नींद नहीं खुल रही है। इसलिए सभी स्वास्थ्यकर्मी आज सड़क पर भीख मांगकर सरकार को जगाने का प्रयास कर रहे हैं।
Jharkhand में आठवीं से दसवीं तक के छात्रों को एक साथ मिलेगी साइकिल। सब कुछ ठीक ठाक रहा तो इस साल आठवीं से दसवीं कक्षा तक के सभी विद्यार्थियों को एक साथ साइकिल मिल सकेगी। बता दें, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के मंत्री चंपई सोरेन ने टेंडर की शर्तों में संशोधन पर सहमति देते हुए प्रतिक्रिया शुरू करने की अनुमति प्रदान कर दिया है। इसके बाद विभाग ने मंगलवार को इसकी प्रक्रिया भी शुरू कर दी। विभाग ने कक्षा आठ से दसवीं तक के विद्यार्थियों को साइकिल देने का निर्णय लिया है। साइकिल की खरीद पीएल खाते में जमा राशि से की जाएगी। दरअसल राज्य सरकार कक्षा आठ में नामांकित विद्यार्थियों को ही साइकिल देती है, लेकिन पिछले दो सालों से इन कक्षा के विद्यार्थियों को साइकिल नहीं मिल सकी थी। अब राज्य सरकार ने इस साल कक्षा आठ में नामांकित विद्यार्थियों के अलावा पिछले दो सालों के लाभुकों को भी साइकिल वितरित करने का निर्णय लिया है। हेमंत सोरेन ने केजरीवाल से मिल बढ़ाई दिल्ली की सरगर्मी। हेमंत सोरेन ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात कर राजनीतिक गलियारों में राष्ट्रीय स्तर पर गठबंधन बनाने की कवायद को एक बार फिर हवा दे दी है। इसके अलावा ईडी ने हेमंत सोरेन की गठबंधन सरकार गिराने की साजिश रचने के मामले में विधायक राजेश कच्छप से पूछताछ की, जो चर्चा का विषय बना रहा। बता दें, वहीं हज यात्रा को लेकर भी डॉक्टर इरफान अंसारी ने घोषणा किया है कि अब हज यात्रियों को Ranchi से फ्लाइट की सुविधा मिलेगी, जिससे हज यात्रियों की यात्रा करीब साठ हजार सस्ती हो जाएगी। हेमंत सोरेन के मंत्री चंपई सोरेन ने टेंडर में संशोधित को भी अनुमति दे दी है। बिजली विभाग में करवाएँ ई केवाईसी, मिलेगी बिजली बिल जमा की ऑनलाइन जानकारी। Jharkhand बिजली वितरण निगम की ओर से बिजली उपभोक्ताओं को सुविधा प्रदान करने के लिए ऑनलाइन केवाईसी कराया जा रहा है। केवाईसी के जरिए उपभोक्ता बिजली विभाग की सभी योजनाओं, बिल संबंधी जानकारी ले सकते हैं। बता दें, जमशेदपुर एरिया बोर्ड के महाप्रबंधक श्रवण कुमार ने बताया है कि केवाईसी के जरिए उपभोक्ता बिजली बिल की जानकारी, शिकायत करने पर आवेदन की जानकारी, बिजली विभाग के योजनाओं, शिविर की जानकारी के अलावा उनके क्षेत्र में कब बिजली आपूर्ति बाधित रहेगी, कब बिजली लोड शेडिंग होगी, कब बिजली आएगी, बिजली बिल का भुगतान कब करना है आदि की जानकारी आ पाएगी। धनबाद में आज लगेगा भर्ती कैंप, 760 पदों पर भर्ती। धनबाद के कुमार धुब्बी नियोजनालय परिसर में 8 फरवरी को भर्ती कैंप का आयोजन होगा। दिन में साढ़े दस बजे से शुरू होने वाले कैंप में गुजरात की तीन कंपनियां आ रही हैं, जो 760 पदों पर बहाली का अवसर प्रदान करेंगी। इसमें आईटीआई और पॉलिटेक्निक के छात्रों के साथ साथ पाँचवीं से स्नातक और स्नातक डिप्लोमा वाले बेरोजगार युवा इस भर्ती कैंप में आवेदन दे सकते हैं। कैंप में शामिल होने के लिए Jharkhand के किसी भी नियोजनालय से निबंधन होना जरूरी है। बता दें, अभ्यर्थियों को शैक्षणिक प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, दो पासपोर्ट फोटो, नियोजनालय का निबंधन कार्ड और अपना बायोडाटा साथ लेना होगा।
बुधवार को Jharkhand में बंद रहेगा थोक खाद्यान्न कारोबार। Jharkhand में 8 फरवरी को खाद्यान्न, राइस और फ्लावर मिल के कारोबारी अपना कारोबार बंद रखेंगे। व्यापारियों ने कृषि बाजार पर दो फीसदी शुल्क वसूली कर सरकार की तैयारी के खिलाफ यह फैसला लिया है। Jharkhand चैम्बर ऑफ कॉमर्स के महासचिव डॉक्टर अभिषेक रामधेनी ने बताया है कि Jharkhand राज्य कृषि उत्पादन और पशुपालन विपणन विधेयक 2002 के जरिए सरकार कृषि बाजार शुल्क वसूलना चाह रही है, जबकि साल 2015 में ही कृषि बाजार शुल्क की व्यवस्था को हटा दिया गया था। इसकी वजह से तिहत्तर से ज़्यादा राइस मिलें खुली। अगर बाजार शुल्क वसूला जाएगा तो ट्रेडर्स और उपभोक्ता को महंगाई की मार झेलनी पड़ेगी। उन्होंने बताया है कि इसके विरोध में कल मोराबादी स्थित संगम गार्डन में व्यापारी जमा होंगे। राज्य की सभी थोक खाद्यान्न मंडियां बंद रहेंगी। आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम में फर्जीवाड़ा रोकने की कवायद। हाल के दिनों में Jharkhand सहित देश के दूसरे राज्यों में आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम में फर्जीवाड़ा के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। इस फर्जीवाड़े पर ब्रेक लगाने के लिए मंगलवार को केंद्रीय गृह मंत्रालय के अधीन Indian cyber crime coordinator centre के अधिकारियों ने Jharkhand सीआईडी और चार प्रभावित जिलों के एसपी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। गौरतलब है कि केंद्र और राज्य सरकार की कई योजनाओं में आधार और फिंगरप्रिंट समेत कई डिटेल लिए जाते हैं। कुछ राज्यों में सरकार ने योजना के लाभार्थियों का आधार कार्ड, फिंगरप्रिंट सरकारी वेबसाइट पर अपलोड भी कर दिया था, जिसके बाद साइबर अपराधियों ने आधार इनेबल पेमेंट सिस्टम में फर्जीवाड़ा शुरू कर दिया। ऐसे मामले लगातार सामने आ रहे हैं, खासकर जमीन से जुड़े मामले में फर्जीवाड़ा आधार के जरिए ही किए जा रहे हैं। रिम्स की छात्राओं की बढ़ेगी सुरक्षा। रिम्स हॉस्टल में सोमवार को देर रात 2017 बैच की इंटर्न छात्रा के साथ छेड़खानी की घटना हुई थी। इंटर्न जब लेबर रूम से देर रात हॉस्टल की तरफ जा रही थी, तभी दो बाइक सवार युवकों ने उसके साथ छेड़खानी और अभद्र टिप्पणी की। शोर मचाने के बाद वे फरार हो गए, जिसके बाद हॉस्टल की करीब साठ छात्राओं ने इमरजेंसी के पास धरना दे दिया था। दो घंटे तक इमरजेंसी में इलाज प्रभावित हो गया था। काफ़ी समझाने के बाद देर रात तीन बजे के करीब छात्राएं हॉस्टल को लौटी, जिसके बाद मंगलवार को रिम्स प्रबंधन ने छात्रों की सुरक्षा बढ़ाने के लिए कई निर्णय लिए हैं। रेबिका हत्याकांड पोस्टमार्टम रिपोर्ट पुलिस को मिली। Jharkhand के चर्चित रेबिका हत्याकांड मामले में बड़ा खुलासा हो सका है। साहेबगंज जिले के बोरियो प्रखंड में हुई इस जघन्य हत्याकांड मामले में नए खुलासे हो सकते हैं। जानकारी मिली है कि डॉक्टर ने रेबिका के पोस्टमार्टम रिपोर्ट पुलिस को सौंप दी है। बता दें, dumka स्थित फूलो झानो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में शव का पोस्टमार्टम किया गया था। बोरियो थाना पुलिस ने रेबिका के अठारह टुकड़े पोस्टमार्टम के लिए भेजे थे। रिपोर्ट बोरियो पुलिस को सौंप दी गई है। पुलिस अधीक्षक अनुरंजन किस्को ने भी इस बात की पुष्टि की है।
सांसद संजय सेठ ने दो प्रतिशत बाजार शुल्क को बताया काला कानून। Ranchi से बीजेपी सांसद संजय सेठ ने कृषि उत्पादन और पशुधन विपणन विधेयक 2022 के तहत राज्य सरकार द्वारा दो फीसदी शुल्क लगाने के निर्णय का विरोध करते हुए व्यापारियों के हित में इस काले कानून को वापस लेने की मांग की गई। सांसद श्री सेठ ने कहा है कि पूर्व की भाजपा सरकार ने व्यापारियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए कृषि शुल्क हटा दिया था। इससे व्यापार में बढ़ोतरी हुई और कारोबारी भी बढ़ा। वर्तमान सरकार ने फिर से दो प्रतिशत बाजार शुल्क लगाने का निर्णय किया है। इससे कारोबारियों के साथ साथ आम लोगों को भी महंगाई झेलनी पड़ेगी। एक लाख से अधिक लोगों ने किया राजभवन उद्यान का दीदार। राजभवन उद्यान का भ्रमण करने और उद्यान की खूबसूरती देखने के लिए सोमवार को बहत्तर हजार सात सौ चौहत्तर लोग पहुंचे। बता दें, इकतीस जनवरी से अब तक कुल एक लाख सतासी हजार चार सौ चौवालीस लोग राजभवन उद्यान का भ्रमण कर चुके हैं। यहाँ के देसी विदेशी फूल, फल, औषधि पौधे, 200 किस्म के पंद्रह हजार से अधिक गुलाब के फूल, 45 प्रजाति के विदेशी मौसमी फूल, 30 वेराइटी के औषधीय पौधे, नौ फाउंडेशन झूले आदि लोगों को पसंद आ रहे हैं। Jharkhand में बीएड छात्राओं को दोबारा लेनी होगी ग्रामीण स्कूलों में ट्रेनिंग। शिक्षा विभाग ने पिछली ट्रेनिंग को रद्द करते हुए बीएड छात्राओं को पुनः पाँच माह की ट्रेनिंग गांवों के स्कूलों में करने का निर्देश जारी किया है। बताते चले कि राजकीय महिला बीएड कॉलेज बरियातू के छात्र सत्र 2021-23 की 50 से अधिक छात्राओं ने कोर्स के मुताबिक स्कूलों में कुल पाँच माह में तीन माह की प्रैक्टिस टीचर क्लास की ट्रेनिंग पूरी कर ली थी। दोबारा ट्रेनिंग लेने के आदेश का सभी छात्राओं ने सोमवार को विरोध किया है। उन्होंने डीएससी से मुलाकात की और ज्ञापन सौंपते हुए पुनः ट्रेनिंग के आदेश को गलत बताते हुए वापस लेने का आग्रह किया। जड़ी बूटी से इलाज करने के बहाने स्कूली छात्रा से दुष्कर्म। गुमला में जंगली जड़ी बूटी से इलाज करने के बहाने स्कूली छात्रा से जंगल में दुष्कर्म करने का मामला प्रकाश में आया है। पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी रोघाडीह दीपा टोली गांव के ओझा सीताराम साय को गिरफ्तार कर मंगलवार को जेल भेज दिया। घटना चैनपुर प्रखंड का है। छात्रा स्कूल में पढ़ती है, उसके पैर में महीनों से दर्द है। गांव में ही उसका इलाज चल रहा है। ये जानकारी थाना प्रभारी नीतीश कुमार ने दी है। धन्यवाद।